आपके अपने अलाइन टेटोरिया सब्सक्राइब मैं प्रलाद लेकर हूँ आज आपके लिए थर्ड येर का जुलोजी फर्श पेपर अप्लाइड एंड एकोनामी जुलोजी यह आपके पेपर का सिर्शक है यानि टोपिक कहलो ठीक उसके बाद हमको यहाँ पर टाइमिंग 3 हावर्स और जो पेपर मार्क्स है वो मिलेगा 75 चलिए देखते हैं इनपोर्टेंट कोशन पेपर सीरीज में आगे कुछ मात्पूर्ण नोर्स आपको दिये जा रहे हैं चलिए इस नोर्स को आप देख रहे होंगे यहाँ पर क्या लिखा है मत्पूर्ण परस्न पर सिंखला से आप सभी को 20 प्रस्न का एक बहतर प्रस्न प्रस्तुत किया जा रहा है जो आपके आगामी परिच्छा के लिए आति मत्पूर्ण है आप इस न देखा ना करें ठीक कभी मत करिएगा इस्टू पढ़े थे और वहां पर कोई भी नहीं था तो थर्डियर का जुरोल जी के वल अप्लूट किया था वह भी काफी अच्छा रिस्पॉंस देखे गया और बच्चे काफी मांक्स लगभाग हमने 82 पर्शन मांक्स तक क्लियर किया है तो चलिए यह देखते हैं फॉर्ष कुर् कितने 15 मांक्स के साथ आएगा तो देख लिजेगा इसको काफी इंपोर्टेंट्स हैं मेरे चैनल पर लगभग इस पेपर के सारी वीडियो लोगल है तो आप जाके अपने प्लेलिस्ट को चेक कर लिजेगा और प्लेलिस्ट को चेक करने के बाद वहां पर जितने भी क्लास का वीवरड दीजिए तो क्या देना है जी अडिया का लाइफ सेकल बनाना है मैं बनाया भी हूँ ठिक उसके बाद इसके रोग कैसे होते हैं इसके नियंतर कैसे करें दवाओं का क्या नाम होगा इसके बारे में आप बताईएगा ठिक क्योंकि मैं का लाइफ क्लासे में कई student से पूछा तो लगबग कई student ने जवाब दिया था अपने की sir ये वाला answer सही होगा तो आप भी हर सुक्रवार और सनीवार मिल सकते हैं हमारे साथ इस पेसली live class में तो चलिए आगे चलते हैं question number 3 के पास question number 3 हमारे पास आ जाएगा यहां पर क्या करा है गांधी बग जो मारे गांधी बग है उसके बारे में बात करा है गांधी बग कीट से होने वाली हानी तथा इसके नियंत्रल का वर्ण करना है ये भी 15 नमर के question है तो आगे बढ़ेंगे तो आगे देखो question number 4 क्या कह रहा है कह रहा है कोशन नमर 4 कह रहा है कि गन्य की पत्ती भच्छी द्वारा होने वाले जो छती है और उसके नियंत्रल है उस पर चर्चा करना ये भी 15 नमर काएगा तो यहां पे सुगर केन का जो लिफ हाफ़र है उसके बारे में हमको बताना है ठेक तो चलिए आगे चलते हैं कोश चैनल पर पड़ा हुआ है एक्सप्लेइन यहां पर कह रहा है एक्सप्लेइन एपिकल्चर एंड यूजफुल प्रोड़क्ट आयड ओविडियंस फार्म इड्स तो यहां पर मदमक्खी पालन तो था इससे प्राप्त उप्योगी जो उत्पाद होते हैं उनका वड़न करन कि बिमारियों पर चर्चा कीजिए तो मैं लगभग इसका क्लास भी आउलोबल कर दिया हूँ आपके लिए आप जाके देख लिए प्लेलिश में आपको मिल जाएगा कोशन नमर 8 के पास चलते हैं कोशन नमर 8 क्या कह रहा है बिमारी फैलाने वाले दीमक तता उसके रोग का वढ़न कीजिए ऐसे कौन से हमारे पेश्ट होते हैं टिक जो थर्मल प्लेस्ट हैं उनके बारे मताईएगा आप यहां पर तरमल और ट्रमीट कर लिजिए आप टर्मीट टिक डिसक्राइब टरमीट पेश्ट एंड देयर कंट्रोल टिक तो इसको कर लिजिए गा टर्मी उसके बाद आगे बढ़ते कुछ नमर 9 के तरफ तो यहां पे क्या है कुकुट पालन क्या है कुकुट पालन से आप क्या समस्थे हैं चर्चा कीजिए तो यहां पे poetry farming की बात करा रहा है तो कुकुट पालन आप देख सकते हैं बड़ा अराम से मुर्गी पालन भी इसको कहते ह है तो इसको चाशा कर लिजेगा यह 15 नमबर के कुश्चन है बड़ा इंपोर्टेंट है मैं पढ़ा भी दिया हूं इसको आपको वीडियो मिल जाएगा अपने प्लेलिस्ट में उस नमबर 10 के पर चलते हैं तो यहां पर क्या करा है जो हमारा इक्वा कल्चर होता है इक्वा क जनक्ता के बारे मताना है तो इसका भी क्लास मिल जाएगा प्लेलिस्ट में सारे क्लास लगबगो लेबल हो गया इस्टुडेंट आप जाके देखते रहिए और अपने एंसर के लिए कापी पे साही तरीके से नोट्स किलियर करते रहिए आगे बढ़ें कुशन नमर 12 के तर ठीक मैं वहाँ पे ब्रेडिंग करने की अलग-अलग मैथट को काफी अच्छे से काफी सरल भासा में हिंदी में आपको समझाया हूँ आप सही तरीके से देखकर उसको वेरिफाई करके अपने नोट डाउन कर लीजे आपका एंसर पूरा हो जाएगा आगे बात कर लेते है यहाँ पे कुछ मचलियों में जो डिजीज होते हैं उनके बारे मताना है कि मचलियों में होने वाले कुछ प्रमुक डिजीज हैं इसका क्लास हमको देना अभी कि मचलियों में कौन-कौन से रोग होता है जल्द ही इसका क्लास आपको मिल जाएगा वह कुछ नमर पंदर के बढ़ते हैं तो कोशन नमर 15 के करा है वन प्राडियों से आप क्या समझते हैं इसके महतों का उड़न कीजिए और वन प्राडियों के अबलुक्त होने के कारण पर प्रकाश जा लिए यह 15 नमर के कैसा कोशन है जो लगबाग हर साल किसी न किसी इनवर्शिटी में हर साल आया बिहार और दिल्ली के जैसे कोशन इनवर्शिटी हैं सब में ये सरेबस काम करता है और ये कोशन भी काम करता हुआ नजर आएगा वही कोशन नमर 16 तरफ बढ़ते हैं तो यहां पे क्या करा है जो हमारा पाइरिला के जीवन चक्र के बारे मताना है और किये गए नुकसान व जो मारा लाग कल्चर होता है उसके बारे मताना ये साथ नमबर के कुशन है सेवन पॉइंट फाइप मार्क्स को लेकि आता है तब इसको ध्यान दीजिएगा वही कुशन नमर 18 के पास चलते हैं कुशन नमर 18 क्या कहा रहा है कि भारत में विविद प्रकार के राष्टी जाएगा वन जनतूं के संरच्छड के बारे में वन जनतूं के सबक्रिशल के बारे में इस पश्ट की 알ाता है उनके बारे मां दीजिए को नशत नंपर नामें MODE स sorting यहां पे आपको जितने भी स finite के कोस्टिछन्स हैं क्या है देखाए संचित टिपड़ी वाले प्रास अगले वीडियो में बताये जाएंगे इसका सिकेंड पार्ट आएगा हम सिकेंड पार्ट में जितने भी 60 कोश्चन होंगे जो एक एक दो दो नंबर वाले होंगे सबको हम किलियर कर लेंगे तो मिलते हैं नए क्लास में नए कोले के तब तक के लिए जहिल